हाय गाइस, कैसे आप लोग? आशा करते अच्छे होंगे। हम लोग इस वीडियो में क्या देखने वाले थंबनेल में देखा ही होगा क्या, तो 50 जो बीवे क्वेश्चन चला है हिंदी का, उसका पार्ट 5 होगा, यानी कि इससे पहले पार्ट 4 तक दे रखे, उसको नहीं देखे जाकर जरूर देख लीजिएगा कि आपको 40 क्वेश्चन बता रखे हैं, यानी कि पार्ट 4 में, ठीक ना। चलिए वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो ये पार्ट 5 होगा, तो इकतालीस नंबर क्वेश्चन से क्या है, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या है, इस वीडियो का उस वीडियो से रिलेट करें तो इकतालीस नंबर क्वेश्चन है। उससे पहले जो वीडियो नहीं देखे उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक ना। इकतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, गाँव का घर कविता का केंद्रीय भाव व्यक्त करे, यानी कि जो गांव का घर जो कविता है उसके केंद्रीय भाव को व्यक्त करना है। देखिए आज के जो शहरी जीवन होता है और गांव का जीवन जो होता है, गांव का घर मतलब क्या, गांव में जो घर है उसके बारे में बात करना है। देखिए शहरी जीवन जो होता है वो अपने आप से मतलब रखता है, स्वयं से मतलब रखता है, किसी से मतलब नहीं। बगल में क्या हो रहा है नहीं हो रहा है उसे कोई मतलब नहीं, यानी कि अपने आप सहजता, मतलब सहजता में खो गया है, वो सब अपने आप में खो गया है, किसी से कोई मतलब नहीं। शहरी जीवन की बात कर रहे हैं। शहर की वातावरण भी खराब होता है गाँव की अपेक्षा, ठीक है ना। देखिए गांव जो होता है वहाँ के जो रहन सहन, एकता भाव प्रकट होता है, उसमें अगर जुड़ाव होता है, एक दूसरे से जुड़ाव रहता है गांव में, और गांव का वातावरण भी स्वस्थ रहता है। वही कहता है गांव के घर कविता के केंद्रीय भाव क्या है। देखिए आज शहरी जीवन में अपनी क्या यहाँ पे सहजता होना चाहिए, सहजता, सहजता यहाँ पे लिखिएगा, सहजता, गलती से लिखा है सहजता, सहजता को खो दिया है, यानी कि अपनी जो शहरी जीवन है उसको क्या किया, अपनी सहजता को खो दिया है, यानी कि वह आपके पता ही नहीं है कि सहजता क्या है, मतलब एकता भाव क्या हुआ उसमें, मतलब उसको खो ही दिया है, उसको भुला ही गया है। तो वही कहता है शहरी जीवन अपनी सहजता को खो दिया है, शहर की रिश्ता बनावटी भाव से जुड़ा है। बिल्कुल सही है, शहर की रिश्ता जो होता है बनावटी भाव, यानी कि वह काम से काम मतलब रखता है, इसके अलावा किसी से मतलब नहीं। शहर का जो जीवन है ना, शहर की जो रिश्ता है वो बनावटी भाव से जुड़ा हुआ है, यानी कि एक बनावटी की तरह, कहने का मतलब है कि काम से काम रखना है, किसी से मतलब नहीं रखना, वही बात है, बनावटी भाव से जुड़ा है। परंतु गांव का जो रिश्ता होता है सहज भाव से जुड़ा होता है। जो गांव का जो रिश्ता होता है वह प्रेम से, दिल से जुड़ा होता है, सहज भाव से जुड़ा होता है, यानी कि सहज भाव से बना होता है। कवि गांव के घर का वातावरण, संस्कृति, जीवन की ओर ध्यान आकर्षित करता है। बात सही है, जो कवि है वह किससे, गांव की, मतलब जो कवि है गांव के घर का वातावरण, संस्कृति, देखिए जो गांव का जो वातावरण होता है स्वच्छ होता है शहर की अपेक्षा, और साथ में क्या होता है इसका संस्कृति, यहाँ के संस्कृति जो होता है पूरा स्वच्छ होता है। जीवन की ओर ध्यान को आकर्षित करते हैं, कभी किधर, गांव की ओर, शहर की ओर नहीं, गांव की ओर आकर्षित करता है। इस प्रकार गांव का घर कविता जीवन की सच्चाई को दिखाता है। बिल्कुल सही है कि गांव का जो घर कविता है वह जीवन की सच्चाई को दिखाता है कि सच में अगर अच्छा जीवन जीना है तो गांव में ही रह के जी सकते हैं, शहर में बिल्कुल नहीं, शहर के किसी से मतलब नहीं रखता। आपको बात को समझ में आया होगा। ज़रूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन को लिखिए, जितना बात बोले हैं आप उसमें इधर उधर करके भी लिख सकते हैं, क्योंकि गांव के घर कविता का केंद्रीय भाव प्रकट करना है, शहर और गांव में फ़र्क बता देना है आपको कि शहर में क्या होता है, गाँव में क्या होता है, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। देखिए काफ़ी बार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब है। बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, नागरीय, मतलब यहाँ पर नागरिक क्यों व्यस्त है, इसका व्यस्तता जो उसकी जो क्या उसकी व्यस्तता जायज़ है, मतलब समझिए यहाँ पे जो नागरिक व्यस्त है, व्यस्त मतलब बिजी है, क्यों बिजी है, क्या उसकी बिजी जो है वहाँ पर व्यस्त है, मतलब वो अपने काम में व्यस्त होता है, क्या उसका जायज़ है, वो लायक है? तो देखिए बिल्कुल लायक नहीं है, क्योंकि देखिए जो नागरिक है यहाँ के वो अपने आप से मतलब रखता है, जो हमारे देश में क्या हो रहा है उसे कोई मतलब नहीं। वही कहता है नागरिक को पेट की चिंता है, बिल्कुल सही है कि नागरिक को पेट की चिंता है, वे देश की चिंता से लापरवाह है, बिल्कुल है कि देश की चिंता से बिल्कुल लापरवाह है, अपनी पेट की चिंता है, बगल में भूखे मर जाए कोई व्यक्ति उससे कोई मतलब नहीं। आज की ज़िंदगी है कि नहीं, बोलिए है कि नहीं? बिल्कुल है। तो नागरिक को किसको अपनी पेट की चिंता है, बगल में कोई भूखे मर रहा है लेकिन उसका कोई मतलब नहीं, उसकी कोई चिंता नहीं है। वही देश की चिं-, देश की चिंता से लापरवाह, लापरवाह मतलब समझ ही रहे हैं, मतलब कोई किसी से मतलब नहीं, लापरवाह है, अपने आप में मतलब रखना लापरवाह है। देखिए स्वास्थ्य और अज्ञानता, स्वास्थ्य और अज्ञानता राष्ट्रीय समस्याओं से जुड़ यानी कि उन्हें दूर कर दिया है, यानी कि अपनी स्वस्थता और अज्ञानता ही राष्ट्रीय समस्याओं से दूर कर दिया है। नागरिक को अपनी स्वस्थता और अज्ञानता मतलब उसका ज्ञान तो नहीं है, मतलब अज्ञान मतलब समझ रहे हैं, अज्ञान मतलब जिस पर कुछ ज्ञान नहीं है, थोड़ा मतलब यही है, अज्ञानता ने उसे राष्ट्रीय समस्याओं से दूर कर दिया है, यानी कि राष्ट्र में क्या समस्या है, हमारे देश में क्या समस्या है, उसके कोई मतलब नहीं, किसी से मतलब उससे दूर हो गया है, दूर कर दिया है। वे अपने निजी सुख दुख से ही व्यस्त है, बिल्कुल सही है कि वे अपने निजी मतलब क्या होता है, अपना खुद का, मतलब निजी मतलब होता है खुद पर उसका हक, तो वो निजी कार्य मतलब अपने कार्य में ही व्यस्त रहते हैं, सुख दुख में ही व्यस्त रहते हैं, जो जायज़ बिल्कुल नहीं है, जो जायज़ बिल्कुल नहीं है, तो देश के लिए जायज़ नहीं है, क्योंकि जब देश में रह रहे देश के हित में ही काम करना चाहिए आपको, तो देश के लिए जायज़ बिल्कुल नहीं है। वही बात कहा गया है कि नागरिक अपने पेट की, देखिए बात समझिए, क्वेश्चन कितना देर समय लगा वो नहीं, क्वेश्चन समझना जरूरी है। तो नागरिक पेट की चिंता में है, व्यस्त है, वे देश की चिंता से लापरवाह है, यानी कि देश से चिंता से कोई मतलब नहीं है। वह स्वच्छता और अज्ञानता राष्ट्रीय समस्या से दूर कर रहा है, मतलब उसको स्वास्थ्य और अज्ञानता राष्ट्रीय समस्या से दूर कर रहा है। वे अपने निजी सुख दुख में ही व्यस्त रहते हैं, वो जो, जो भी है उनका मतलब ये जायज़ बिल्कुल नहीं है, वह उसके लायक नहीं है, उसके जायज़ नहीं है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, कला कला के लिए सिद्धांत क्या है। देखिए कला कला के लिए सिद्धांत क्या है, तो कला रसरिक्ता, देखिए जो रस सिक्त है, रससिक्त है, यहाँ पे रसिक है, रससिक्त है, तो कला रससिक्त अनुभूतियों का एक सरोवर है। सरोवर मतलब जानते हैं नदी, सरोवर संस्कृत में बोला जाता है उसको। तो कला रससिक्त अनुभूतियों का एक सरोवर है, ठीक ना, एक सरोवर है। कलाकार कला की रचना की से कोई कृत खड़ा करता है। बिल्कुल सही है कि जो कलाकार है, जो आर्टकार है, जो अपनी कला को प्रदर्शित कर रहा है, वह कला की रचना मतलब कोई की कला की रचना से कोई कृत खड़ा करता है, अपनी छोटी छोटी कलाओं से एक बड़ा कृत को मतलब बना देता है, रचना कर देता है, खड़ा कर देता है। वही कर रहा है। देखिए कलाकृत की प्राकृतिक रस प्रदान करता है। जो कलाकृत है वह क्या करता है, प्राकृतिक रस प्रदान करता है। कला कला मतलब कला के नाम पर एक आडंब की रचना होती है। देखिए कला के नाम पर एक आडंब की रचना होती है। बिल्कुल सही है कि कोई भी कला किसके पास आर्ट है वह आडंब की रचना होती है उसी के कला पर।
देखिए कला कला के लिए, देखिए कला कला के लिए है, ना कि ना कि मन की अतृप्ति उत्पन्न करने का स्रोत है। बिल्कुल सही है कि कला तो कला ही है, कला तो कला ही है, ना कि मन की अतृप्ति उत्पन्न करने का स्रोत है। बिल्कुल बात सही है कि कोई भी कला दिखा रहा है तो वो मन की यथी थोड़ी ना है, वो कला उसका आर्ट है, उसमें उसमें आर्ट वो है, उसमें मतलब कहने के मतलब होता है कि उसमें वैसा कला है, वह वह ऐसा कर सकता है, मतलब जो आप अन्य से भिन्न कर सकता है, वो कलाकार होता है, होता है कि नहीं। जो आपको करने में डिफिकल्ट लगता है वो आराम से कर, कर पाता है तो उसको कलाकार बोला जाता है। वही करा है, कला कला के लिए है, ना कि मन की अतृप्ति उत्पन्न करने का स्रोत है। तो क्वेश्चन बहुत ईजी था, आराम से इसको पढ़िएगा, आराम से याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए काफ़ी बड़े क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौवालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए धांगर शब्द का अर्थ क्या है। देखिए धांगर एक मतलब होता है, एक जाति था, या कह सकते हैं एक बस्ती था, या ये कह सकते हैं कि कोई मजदूर था जिसको धांगर कहा जाता था। यानी मतलब बहुत ऐसा मजदूर था जो नील के खेती करने की खोज में आया था, उसको धांगर बोला जाता था, ठीक ना। <coughs> सॉरी, उसका अर्थ यही होता है, यानी कि उसका अर्थ यही होता है धांगर का कि जो नील के खेती करने के लिए खोज में आया था, जो अंग्रेजों ने उनको गुलाम बनाकर बहुत, उनके जीवन को गुलाम बनाकर बहुत सारे मतलब बहुत दिन तक उसको गुलाम बनाकर अपना काम करवाते हैं, ठीक ना। और जो धांगर होते हैं, जो मोटे मोटे तौर पर समझिए उसका समझाएंगे आपको। धांगर जो होते हैं वो बेसिकली ओराव भाषा में बात करते थे आपस में, और जो अन्य दूसरे से बात करते थे, क्योंकि देखिए नील की खेती कहाँ होता था, बिहार में ज़्यादातर होता था, और कहाँ चंपारण में ज़्यादा नील की खेती होता था। तो वहाँ पे जो भोजपुरी में बात करते थे दूसरे व्यक्ति से आप, और जो अपने व्यक्ति होता था जो धांगर धांगर अपने में बात करते थे वो ओराव भाषा में बात करते थे। देखिए यहाँ पे देखिए ओ सदा नीला पाठ के आधार पर कहा जाता है कि धांगर 18वीं शताब्दी के अंत में नील की खेती की सिलसिला में आए थे। बिल्कुल सही है कि जो अठारह कहा जाता है, मतलब यह बात मतलब कहा जाता है, हम तो देखे नहीं है, आप भी नहीं देखे होइएगा, ऐसा कहा जाता है, ठीक ना। देखिए ओ सदा जो ओ सदा नीला पाठ के आधार पर कहा जाता है कि जो धांगर है वो 18वीं शताब्दी के अंत में, क्या 18वीं शताब्दी के अंत में यानी कि 19वीं शताब्दी की शुरुआत में, अंत में नील की खेती के सिलसिला में आए थे। जब नील के खेतों में काम करने के लिए अंग्रेज साहब तथा जो अंग्रेज का जो यथी साहब था, जो मैनेजर था अंग्रेजी, जो अंग्रेज साहब तथा राजनगर के राजा उन्हें लाए और उनके बाद उनके वर्षों तक गुलाम बनाकर जीवन व्यतीत किया। बिल्कुल सही है कि जब वो जब आएगा तो अंग्रेज तो यही करता था, गुलाम बना लेता था। तो अंग्रेज जो साहब था और राजा जो रामनगर का जो राजा था उन्हें क्या, उन्हें लाए और उनके क्या किए, जो जो भी आए थे उनको सबको लाए बुलाकर, और उनके क्या किए, उनके बाद उनको वर्षों तक, यानी कई वर्षों तक, वर्षों मतलब कई वर्षों तक गुलाम का जीवन बिताना पड़ा। किसको, तो धांगर को। जब वहाँ पे जो राजा था रामनगर का, और साथ में जो अंग्रेजी जो साहब था वह धांगर को बुला लाए नील की खेती करने के लिए और उनको गुलाम बनाकर रखा अनेक वर्षों तक। तो वही बात बताएं, अनेक वर्षों तक गुलाम बनाकर उनका जीवन व्यतीत करना पड़ा। किनको? धांगर को। देखिए आपस में जो धांगर था उरांव भाषा में बात करता था और दूसरे लोगों से भोजपुरी या मैथिली में बात करता था, ठीक ना। तो आपको समझ में आया होगा वो सदानीरा के पाठ के आधार पर जो धांगर था 18वीं शताब्दी के अंत में नील की खेती के सिलसिला में आए थे, ठीक है ना। जब नील की खेती के काम करने के लिए अंग्रेजी ने, मतलब जो अंग्रेज था, अंग्रेज साहब जो राजा था रामनगर का, वह क्या किया, जो नील की खेती करने के लिए क्या किया, उसको बुला लाया, मतलब उसको लाया, मतलब उन्हें लाया और उनको अनेक वर्षों तक गुलाम बनाकर जीवन को व्यतीत करना पड़ा। किसको? धांगर को। और आपस में क्या करते धांगर, उरांव भाषा में बात करते थे और दूसरे से भोजपुरी में बात करते थे। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 45 नंबर क्वेश्चन क्या है, हार जीत कविता का केंद्रीय भाव क्या है। देखिए हार जीत कविता का केंद्रीय भाव क्या है। देखिए हार जीत कविता में बताया गया है हमारे देश की राजनीतिक, ऐतिहासिक, आर्थिक और सामाजिक स्थिति की ओर ध्यान केंद्रित किया गया है। बात सही है कि हार जीत कविता में कवि ने, कवि जो थे, कवि देश की राजनीतिक, ऐतिहासिक, आर्थिक और सामाजिक स्थितियों को ओर ध्यान केंद्रित किया है। कवि का ध्यान, देखिए कवि का ध्यान झोपड़ी से लेकर शोषण वर्ग जो आराम के जिंदगी जी रहा है, जो शोषण वर्ग मतलब समझते हैं, जो शोषण करता है, जो गरीबों पर हक जताता है कि गरीब उसके, उसके दबाव में रहे, गरीबों पर हक करता है, गरीबों को मालिक मतलब नौकर समझता है, तो वह शोषण वर्ग होता है। शोषण मतलब शोषण करता है उसको, और वह अपने आराम की ज़िंदगी जीता है, ऐश की ज़िंदगी जीता है, मौज की ज़िंदगी जीता है। वही करा है कवि का ध्यान राजनीतिक, ऐतिहासिक, आर्थिक और सामाजिक स्थितियों पर ध्यान केंद्रित किया है। कवि का ध्यान झोपड़ी की अवस्था से, झोपड़ी की अवस्था से लेकर शोषण वर्ग के ऐसा आराम की ज़िंदगी तक की ओर ध्यान केंद्रित किया है। देखिए शोषण वर्ग से लेकर, शोषण वर्ग से लेकर सॉरी, झोपड़ी से लेकर क्या, झोपड़ी वर्ग से जो झोपड़ी में रहते हैं, जो गरीब है, उनसे लेकर शोषण वर्ग जो आराम की ज़िंदगी जी रहे हैं वहाँ तक की ध्यान को केंद्रित हुआ है, उनका ध्यान केंद्रित हुआ है। कवि, कवि स्वतंत्रता के बाद, जो कवि है वो स्वतंत्रता के बाद देश की विकासात्मक यानी कि जो विकासात्मक है वह अवस्था का पर्दाफाश करते हुए पाठक को राष्ट्रीय की कल्याण की काम करता है। जो देखिए जो कवि है वो स्वतंत्रता के बाद देश की विकास के लिए, विकास की अवस्था के लिए पर्दाफाश करते हुए पाठक को, जो पाठक है, पाठक को राष्ट्र कल्याण के लिए काम करता है। ऐसा ही सभी को होना चाहिए, जो राष्ट्र कल्याण के लिए हर कोई काम करे, न कि गरीब पर शोषण करे, गरीब पर हक जताए और अपने आराम की ज़िंदगी जिए और गरीब को काम करते करते उसको मुआ दे।
ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। तो देखिए यही हार जीत का कविता का जो केंद्रीय भाव है, आराम से इसको पढ़िए, एक दो बार पढ़िएगा आपको समझ में आ जाएगा। आपको बार बोलते हैं हिंदी है तो हिंदी में एक अक्षर इधर उधर भी कर सकते, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन शुद्ध लिखिएगा, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ छियालीस नंबर क्वेश्चन क्या है। देखिए पंच परमेश्वर को खो जाने को लेकर काफ़ी चिंतित है, जो सॉरी यहाँ पे देखिए कवि चिंतित है, देखिए कवि होना चाहिए यहाँ पे, कवि चिंतित है क्यों? देखिए जो आपको मैं एक बात समझाने का प्रयास करें, पंच मतलब क्या होता है, जो हमारे गांव का जो पंच होता है, हमारे गांव का जो पंच है ना, पंच मतलब समझते हैं ना, जो इसको सरपंच बोला जाता है गांव में, समझिए सरपंच, सरपंच भी होता है तो गांव का सरपंच भी वही होता है जो गांव के पंचायती करता है, जो गांव के पंचायत करता है, जो गांव के विवादों को समझाता है, सुलझाता है, और जो गांव की समस्या है, विवाद है दो लोगों के बीच, उसको सुलझाता है। तो क्या जो पंच करने, जब पंचायती करने कोई व्यक्ति आता है तो क्या उससे पैसा लेता है? नहीं। जो गांव की समस्या है वह पंच मिलकर समझौता करता है और आपस में सलटता है। लेकिन लेकिन समझिए एक बात को, अगर उसी समस्या को आप कचहरी में जाते हैं, कोर्ट में जाते हैं, तो क्या आप फ्री में सुलझा सकते हैं? बिल्कुल नहीं। उसके लिए आपको पैसा चूसा जाएगा, उसको जो व्यय है उसको व्यय मतलब आपको देना पड़ेगा, तब भी वहाँ पे सुलझेगा कि नहीं सुलझेगा कोई ठीक नहीं। इसीलिए पंच को चल जाने पर कवि को, यहाँ पे कवि होना चाहिए, कवि चिंतित है। तो क्या गांव की जो गांव की कई समस्याओं या दो व्यक्तियों, गांव में जो गांव की कोई समस्या या दो व्यक्तियों के बीच विवाद को गांव की पंच ही संभालता है। बिल्कुल सही है, गांव की जो पंच है वही संभालता है, वही सुलझाता है, ठीक ना। यह गांव की परंपरा थी, बिल्कुल है, ये अभी भी है, लेकिन अभी बहुत कम है, अभी भी बहुत कम है। अब ऐसा कम नहीं होता, डायरेक्ट कुछ हो गया, अरे कपार फाड़ देंगे तो, और चलो यहाँ पे केस करेंगे, अभी छोड़ेंगे नहीं तेरे को, <laughs> होता है कि नहीं? बिल्कुल होता है, ऐसा ही होता है। तो इस बात को मतलब यह गांव की परंपरा थी, वह धीरे धीरे ख़त्म हो रही है। बिल्कुल सही है, वह धीरे धीरे बिल्कुल ख़त्म हो रही है। थोड़ा भी झगड़ा हुआ तो टांग तोड़ देंगे, तो तो माथ फाड़ देंगे, सीधा बात करता है, ना तो केसे कर देंगे, चल थाना में लड़ते हैं केस, होता है कि नहीं? तो वही धीरे धीरे ख़त्म हो रही है पंच की। शहर की कचहरी, देखिए अब बात समझिए, यहाँ पे जो शहर की जो कचहरी होता है, कोर्ट होता है, में जिस व्यय का भार उन्हें चुकाना पड़ता है। बात सही है कि जो शहर के कचहरी में जाइएगा, केस करने जाइएगा, थाना में जाइएगा, तो उसको क्या व्यय की भार चुकाना पड़ता है। इसको व्यय मतलब जो उसका पैसा है, उसका जो मांगता है उसको चुकाना पड़ेगा आपको। वह गांव के पंच पर नहीं था। जो गांव को पंच जो पंचायती करता था वह बिल्कुल पैसा किसी से नहीं लेता था, वह गांव के पंच पर नहीं था। लेकिन कचहरी में क्या उसका वाय वा जो वाय है उसको चुकाना पड़ेगा आपको। तो वही कहता है गांव के पंच में ऐसा नहीं था। पंच जो पंच परमेश्वर है गांव की समस्याओं को मिलकर सुधारते थे, मिलकर सुलझाते थे या सुधारते थे, जो ऐसा देखने को नहीं मिलता। अब ऐसा देखने को बिल्कुल नहीं मिलता है। अब पंच तो गया ही काम से, अब डायरेक्ट केसा केसी होता है, आप समझ ही रहे हैं। तो मैं फिर से एक बार पढ़ने के प्रयास करूँ, समझने के प्रयास कीजिएगा। गांव की जो कई समस्या मतलब कोई भी समस्या होता है या दो व्यक्तियों के बीच विवाद होता, उसको कौन संभालता था? गांव की पंच, ठीक ना।
या सरपंच कह सकते हैं, या गांव के मुखिया कह सकते हैं। देखिए यह गांव की परंपरा थी जो अब वह क्या होता है, वह अब धीरे धीरे खत्म हो रही है। शहर की कचहरी जिस व्यय की भार को चुकाना पड़ता है। बात सही है कि जब शहर के कचहरी में जाइए, थाना में जाइए तो कुछ पैसा लगता है, पैसा को आपको चुकाना पड़ेगा, यानी कि फ्री में वहाँ पे कोई वहाँ पे अथी नहीं है, फ्री में वहाँ पे कुछ नहीं है, ठीक ना। तो वही गांव की जो पंच है, जो गांव की पंच पर कोई ऐसा नहीं था कि वह पैसा लेना है, चाहे पंच को मतलब कुछ भी करना है, लेकिन उसके लिए कोई पैसा नहीं था, पैसा नहीं लेता था पंच, ठीक ना। और वही पंच परमेश्वर की बात करें, पंच परमेश्वर कुछ समस्याओं को क्या कर मिलकर सुलझाते थे। मिलकर मतलब जो यहाँ पे दस आदमी बैठा हुआ है उसको मिलकर एक साथ सुधारते थे या संभालते थे। ऐसा अब देखने को बिल्कुल नहीं मिलता, समझ गए। देखिए समय लग रहा है लेकिन हिंदी है तो इसलिए आपको समझाना जरूरी है और अगल बगल के बात भी बताना जरूरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे सैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, कुंती के संक्षिप्त परिचय दे। देखिए कुंती जो होती है, कुंती, कुंती क्या होती है, कुंती होती है कौन, बिस्नी की पड़ोसन रहती है। क्या, बिस्नी की पड़ोसन रहती है। कुंती क्या है, तो बिस्नी की पड़ोसन रहती है, ठीक ना। तो इस बात को ध्यान देने वाली बात है कि कुंती की यहाँ पे संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, यानी कि संक्षिप्त परिचय देना है। यह नहीं बताना है कि वह कौन थी, यह नहीं बताना है उसको कि कौन थी, उसको यह बताना है, उसको यह बत, उसको यह बताना है कि मतलब उसका परिचय देना है, यह नहीं कि वह कौन थी, ठीक ना। तो देखिए बिस्नी की माँ यानी कि बिस्नी मानक की माँ है, यानी कि बिस्नी जो है मानक की माँ है और मानक फौज में भर्ती है। यह आपको भी पता है, आप पढ़े हुएगा, मानक जो है फौज में भर्ती है, यानी कि वो फौजी है। उसकी बहन मुन्नी ब्याहने लायक हो गई है, यानी कि वह ब्याह की लायक हो गई, यानी कि उसकी ब्याह करने लायक हो चुकी है। मानक वर्मा की लड़ाई में कहा गया है, मानक वर्मा की लड़ाई में है। वर्मा एक जगह का नाम है, वहाँ पे लड़ाई करने मानक गया था, उसी के बाद बताया गया मानक वर्मा की लड़ाई में है। माँ उसकी प्रतीक्षा कर रही है, किसकी, मानक की। मानक की जो माँ है उसकी प्रतीक्षा कर रही है, किसकी, मानक की प्रतीक्षा कर रही है। कौन, तो बिस्नी, ठीक ना, तो प्रतीक्षा कर रही है। तो बिस्नी की पड़ोसन, बिस्नी की पड़ोसन कौन है, कुंती। तो बिस्नी की पड़ोसन कुंती मुन्नी की ब्याह की चर्चा करती है, किससे, मुन्नी की माँ से, बिस्नी से चर्चा करती है। और मुन्नी की ब्याह की चर्चा के क्रम में वह पूछती है कि तूने इसके लिए अभी तक घर वार नहीं देखा है। देखिए घर वार मतलब समझिए थोड़ा मतलब देहाती भाषा की तरह है। घर वार मतलब जाकर होता नहीं कि उसका घर वार कैसन है, देख के आइए घर कैसन है, मतलब, मतलब सब चीज़, मतलब उसका व्यवहार कैसन है, घर वार देखा है कि नहीं। तो बिस्नी क्या बोलती है, मानक आ जाए फिर कुछ होगा, इतना बोलती है बिस्नी। तो आपको यह कुंती के संक्षिप्त टिप्पणी था, तो कुंती इसमें पड़ोसन होती है और कुंती यह बात बोलती है किससे, बिस्नी की माँ से, कि कोई अथी मुन्नी के लिए विवाह के लिए कुछ नहीं, घर बार नहीं देखा, यही बात उनके लिए बताना था। तो कुंती पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना था, इसको आराम से पढ़िएगा आपको याद हो जाएगा, ज़्यादा इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन क्या है, पुत्र के लिए माँ क्या क्या करती है। देखिए यह क्वेश्चन कैसा है, इमोशनल क्वेश्चन है, इमोशनल क्वेश्चन है।
पुत्र के लिए माँ क्या करती है? तो माँ ही ज़िंदगी है पुत्र की, या ध्यान रखिएगा माँ से ज़्यादा कोई प्यार नहीं कर सकता अपने पुत्र से, ठीक ना। देखिए जो पुत्र होता है वो माँ के लिए एक मतलब होता नहीं, सब कुछ वही होता है, मतलब सब कुछ वही है, ज़िंदगी जहान जो भी है वही होता है माँ के लिए। देखिए माँ जो कवित्री कहती है कि उसने अपने कि उसने अपने पुत्र को उस भय से अपने गोद से नहीं उतारती है, यानी कि उस भय से गोद से नहीं उतारती है कि उसे ठंड ना लग जाए। अब बोलिए जो माँ है अपने पुत्र को अपने गोद से, अपने वो गोद से नहीं उतारती है कि कहूँ उसे ठंड ना लग जाए, उसको भय बना रहता है। उसे थप मतलब थपकी मतलब होता है नहीं, ठोक ठोक कर कहता है अलल अलल करता है कि नहीं, मतलब बच्चे को सुलाने के लिए कहा जाता है कि नहीं, मतलब उसको थपड़ी मतलब ठोक ठोक कर उसको देह पर हाथ से ठोक ठोक कर सुलाती है, यानी कि सुलाने का प्रयास भी करती है, उसे लोरी सुनाती है, उसके मतलब गीत सुनाती है, संगीत सुनाती है कि आओ बउआ आओ, मतलब कैसे होता है वह सुनाती है कि नहीं, चिड़ैया आओ, उस प्रकार से सुनाकर बउआ को सुलाती है, यानी कि पुत्र को सुलाती है, ठीक है ना। अपने पुत्र की स्वास्थ्य, अपने मतलब हेल्थ, स्वास्थ्य और सुखी के सुखी देखने के लिए मंदिरों में जाकर कामना करती है, मंदिरों में चढ़ावा चढ़ाती है, है कि नहीं बात। अपने पुत्र के लिए जो माँ होती है पुत्र के स्वास्थ्य के लिए क्या करती है, सुखी देखने के लिए मंदिरों की चढ़ावा चढ़ाती है, मंदिरों में कामना करती है, मंदिरों में जाकर आरती करती है। पुत्र की खुशी, पुत्र की खुशी ही माँ की खुशी मिलती है, पुत्र की खुशी में ही माँ की खुशी मिलती है। या तो अपने भाव में लिखना है कि माँ पुत्र के लिए क्या क्या करती है, तो माँ क्या क्या करती है पुत्र के लिए आपको नहीं पता है, आपके माँ आपके लिए क्या क्या किया वही बात को लिख दीजिए ना। यहाँ क्या लिखा है उससे मतलब नहीं, बस एक भावना को हम प्रकट किए यहाँ पे कि इस प्रकार से लिखना है, यह नहीं कि आपको यही लिखना है। अच्छी बात है ये लिख देते हैं तो, लेकिन आपको ज़रूरी नहीं कि यही लिखिए, अपनी जो माँ आपके लिए जो जो की है वो हो कर सकते हैं। आपकी माँ आपके लिए सुख दुख में मंदिर गई है, आपको मतलब ठंड लगने से बचाती है, आपको लोरी सुनाती है, आपको सुलाती है, आपको घुमाने ले जाती है, यानी कि माँ आपकी खुशी में ही माँ की खुशी होती है। इस बात को लिखना है, इसमें क्या करूँ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे उनचास नंबर क्वेश्चन क्या है। देखिए लाल केसर और लाल खड़िया चाक किसके लिए प्रयुक्त है? लाल केसर, लाल केसर और लाल खड़िया चाक किसके लिए प्रयुक्त है? देखिए तो यहाँ पे देखिए लाल जो केसर है पूर्वी, पूर्वी क्षितिज, क्षितिज मतलब सूर्य होता है, क्षितिज मतलब सूर्य होता है, ठीक ना। तो लाल केसर जो है पूर्वी क्षितिज पर, यानी कि पूरब की ओर जो सूरज उगता है उसकी बात हो रही है, पूर्वी क्षितिज पर ये छादित, प्रच्छादित, प्रच्छादित सूर्य की किरण के लिए, मतलब किरण की आभा के लिए प्रयुक्त किया गया है, किरण की आभा के लिए प्रयुक्त किया गया है। किसको? काला मतलब लाल केसर को। लाल केसर क्या है? तो लाल केसर पूर्वी क्षितिज पर प्रच्छादित सूर्य की किरण की आभा के लिए प्रयुक्त हुआ है। और लाल खड़िया चाक का प्रयोग सूर्य की किरण के लिए हुआ है। देखिए काफ़ी छोटा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि लाल केसर पूर्वी क्षितिज पर प्रच्छादित सूर्य की किरण की आभा के लिए प्रयुक्त हुआ है। और लाल खड़िया चाक की जो चाक होता है लाल खड़ी या चाक का प्रयोग सूर्य की किरण के लिए हुआ है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 50 में क्वेश्चन क्या है, देखिए दानव, देखिए आप समझिए, दानव दुरात्मा से क्या अभिप्राय है, मतलब दुरात्मा से क्या अभिप्राय है। तो दानव जो होता है, दानव, दानव मतलब समझते हैं राक्षस इसको कह सकते हैं आप। दानव, दानव दुरात्मा से क्या अभिप्राय है। देखिए दानव हमारे जो यहाँ पे शोषण वर्ग है उसको दानव कहा गया है। जैसे कि गरीबों पर शोषण करता है, गरीबों पर शोषण करता तो दानव से कम थोड़ी ना है। अब राक्षस है तो राक्षस जिसे अब यहाँ पे समझिए, और यहाँ के क्या बोलते हैं रावण, रावण क्या था एक मतलब रावण मतलब समझ ही रहे, वह सब पर मतलब शासन करता था, वो अपना मतलब हक जताता था, वो किसी को कुछ कर देता था। वही दानव दुरात्मा से क्या अभिप्राय है, तो देखिए शोषण वर्ग यानी कि जो गरीबों पर शोषण करता है, गरीबों पर हक जताता है, अपनी अपनी मतलब अपनी जो पोषण के लिए, अपनी स्वस्थता के लिए, तो ये कहता है प्रयुक्त कविता में दानव दुरात्मा का प्रयोग शोषण वर्ग के लिए किया गया है, शोषण वर्ग के लिए किया गया है। वह दूसरे का रक्त चूसता है, बिल्कुल सही है कि जो धनी मनी जो व्यक्ति है वह गरीबों का रक्त चूसता है, वह शोषण वर्ग शोषण करता है, अपने पोषण के लिए क्या करता है, अपना पोषण करता है। दूसरे का रक्त चूसना मतलब दूसरे से काम करवाना, दूसरे से ठगना, दूसरे से काम करवा कर अपना पोषण करना, वही कहता है अपना रक्त चूसता है, अपना पोषण करता है, रक्त चूस कर अपना पोषण करता है। देखिए दुरात्मा नीच प्रकृति का होता है, जो दुरा दुरात्मा होता है वो नीच प्रकृति का होता है, मतलब वह उसका नीच प्रकृति, उसका जो उसका सोच होता है ना बहुत नीच होता है, ठीक है ना। वे हृदय का खोटा होता है, कहता है ना ये लड़का उसका हृदय में बहुत खोट है, वो हृदय का दुरा मतलब बुरा आदमी है, इस प्रकार से कह सकते हैं, मतलब हृदय में उसका खोट है, मतलब कोई बात कहिएगा तो उसको हृदय में उसका खोट रहता है। वही बात है कि जो दुरात्मा होता है वो नीच प्रकृति का होता है, उसका हृदय में खोट होता है। यह क्वेश्चन बहुत ईजी था। प्रयुक्त कविता में दानव दुरात्मा का प्रयोग शोषण वर्ग के लिए किया गया है। वह दूसरे का खून चूसता है, खून चूसकर का अपना पोषण करता है, और दुरात्मा नीच प्रकृति का होता है, वे हृदय की, वह हृदय की खोटा होता है। समझ गए, काफ़ी इंपॉर्टेंट 15 16 में क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए 50 क्वेश्चन आपका पूरा होता है आज। तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। इससे पहले जो वीडियो नहीं देखे उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर जरूर देख लीजिएगा। तो thank you watching for this video. अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब और दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। Thank you.